चंपारण्य जगन्नाथपुरी कोलकाता ट्रेन रिजर्वेशन के साथ। दिवस एक ट्रेन में राजकोट से रात 11 बजे हापा बिलासपुर ट्रेन से रायपुर जाएंगे। दिवस दो ट्रेन में कीर्तन, सत्संग के साथ ट्रेन में यात्रा का आनंद। दिवस तीन चंपारण्य में मार्ग में हम अपने निधि स्वरूपों को जारीजी नामक बर्तन से जल चढ़ाते हैं। जो जल अपने निधि स्वरूपों को अर्पण करते हैं वो कृष्ण के स्वीकार करने के बाद पवित्र हो जाता है। अतः हम या जारीजी का जल पीते या फिर राजभोग दर्शन के बाद तुलसी को जल चढ़ा देते हैं। दोपहर के बाद राजिम sightseeing विशेष वाहन द्वारा जाएंगे। राजिम एक शहर है जो रायपुर जिले में प्रस्तावित है, लेकिन आधिकारिक तौर पर गरियाबंद जिले, छत्तीसगढ़, भारत में है। राजीव लोचन विष्णु मंदिर राजिम में स्थित एक प्राचीन विष्णु मंदिर है। मंदिर के निर्माण राजा विलासतुंगा के शासनकाल का एक सातवीं शताब्दी सीई शिलालेख यहाँ पाया गया है। राजिम में धनेश्वर मंदिर बहुत समय पहले कलचुरी काल में बनाया गया था और यह शहर का एक लोकप्रिय पूजा स्थल है। मंदिर का मुख पूर्व की ओर है और सामान्य से अधिक लंबा दिखाई देता है, इसलिए सुबह सबसे पहले सूरज उच्च चमकता है। रामचंद्र का मंदिर, जिसे हजारा राम भी कहा जाता है, महल के मैदान के बीच में है। यह मंदिर विष्णु के अवतार के रूप में राम को समर्पित है। मंदिर मध्यम आकार का है। दीवार पर जानवरों, संगीतकारों की कई परतों में नक्काशी की गई है। 30-40 वर्षों के अंतराल में मंदिर को एक विशाल स्थान के रूप में विकसित किया गया है। पहले यह एक गहन वन क्षेत्र, अरण्य था, लेकिन महाप्रभु जी के प्राकट्य स्थान के रूप में स्थापित होने के बाद विशाल भवनों, छात्रावासों, होटलों और धर्मशालाओं का निर्माण किया जा रहा है। बारह तेरहवीं शताब्दी में निर्मित मंदिर देवी महामाया को समर्पित है। इसका निर्माण रत्नापुर के कलचुरियों के शासनकाल में हुआ था। मूल रूप से मंदिर तीन देवियों अर्थात महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती के लिए था। राजिम का कुलेश्वर महादेव मंदिर महानदी, पैरी और सोंढू नदियों के त्रिवेणी संगम पर स्थित इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि जिस जगह मंदिर स्थित है वहां कभी वनवास काल के दौरान मां सीता ने देवों के देव महादेव के प्रतीक रेत का शिवलिंग बनाकर उसकी पूजा की थी। बरनवापारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी महासमुंद जिले में स्थित है। अभयारण्य रायपुर से लगभग 100 किलोमीटर और इसकी स्थापना 1976 में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत की गई थी। चंपारण शहर में स्थित चंपेश्वर महादेव शिव मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है।
इस मंदिर में नियमित रूप से कई स्थानीय लोगों के साथ साथ कई पर्यटक आते हैं जो चंपारण आते हैं। ये शहर राजिम के बहुत करीब है और आसानी से पहुंचा जा सकता है। रात्रि रोकान चंपारण में। दिवस चार चंपारण्य। दोपहर के बाद आराम या फिर sightseeing. यमुना, जिसे जमुना भी कहा जाता है, गंगा की दूसरी सबसे बड़ी सहायक नदी है और भारत में सबसे लंबी सहायक नदी है। हिंदू धर्म में प्रार्थना के प्रतीक के रूप में एक मंदिर, पवित्र नदियों, पवित्र पहाड़ियों और मंदिरों के एक करीबी समूह में धार्मिक देवताओं की परिक्रमा पूजा का एक अभिन्न अंग है। मंदिर वास्तुकला में विभिन्न प्रदक्षिणा पथ शामिल हैं। दिवस पाँच रायपुर। दोपहर दो बजे रायपुर के लिए निकलेंगे। शाम पाँच बजे रायपुर से ट्रेन में जगन्नाथपुरी जाएंगे। दिवस छः जगन्नाथपुरी। जगन्नाथ मंदिर एक महत्वपूर्ण हिंदू मंदिर है जो विष्णु के एक रूप जगन्नाथ को समर्पित है, हिंदू धर्म में सर्वोच्च देवत्व की त्रिमूर्ति में से एक। रात्रि रोकान जगन्नाथपुरी। दिवस सात जगन्नाथपुरी। सुबह नौ बजे जगन्नाथपुरी sightseeing देखने जाएंगे। लिंगराज मंदिर शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है और भारत के ओडिशा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर में सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। वास्तविक मंदिर निर्माण 1988 में शुरू हुआ और इसमें माया, पल्लव, विजयनगर, केरल और मंदिर वास्तुकला की दक्षिण केनरा शैलियों को शामिल किया गया। कोणार्क सूर्य मंदिर तेरहवीं सदी का सीई वर्ष 1250 का सूर्य मंदिर है, जो भारत के ओडिशा के पुरी जिले में समुद्र तट पर पुरी शहर से लगभग 35 किलोमीटर 22 मील उत्तर पूर्व में कोणार्क में है। साक्षी गोपाल मंदिर औपचारिक रूप से सत्यबाड़ी गोपीनाथ मंदिर के रूप में जाना जाता है, एक मध्यकालीन मंदिर है जो ओडिशा में पुरी भुवनेश्वर राजमार्ग पर साखी गोपाल शहर में स्थित भगवान गोपीनाथ को समर्पित है। मंदिर कलिंग वास्तुकला शैली में बनाया गया है। श्री चंद्रभागा मंदिर का नाम पास में सूखी हुई चंद्रभागा नदी के कारण पड़ा है। मुख्य मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है। चंद्रभागा बीच कोणार्क के लोकप्रिय समुद्र तटों में से एक है। प्रभु जगन्नाथ श्री चंद्रभागा मंदिर के मुख्य देवता हैं। उड़ीसा में शाब्दिक रूप से सफ़ेद पहाड़ी धवलगिरी भारत में ही बौद्ध धर्म का एक प्रमुख केंद्र है। यहाँ एक प्रसिद्ध बुद्ध मंदिर स्थित है। धवलगिरी वह स्थान है जहाँ बहुत पहले कलिंग का युद्ध हुआ था। कलिंग युद्ध अशोक के अधीन मौर्य साम्राज्य और कलिंग राज्य के बीच संघर्ष था। कलिंग में ओडिशा और दक्षिण पूर्वी आंध्र प्रदेश के वर्तमान राज्य शामिल हैं। ये प्राचीन भारत में सबसे घातक संघर्षों में से एक था। सिरपुर स्तूप भारत के छत्तीसगढ़ राज्य के महासमुंद जिले के सिरपुर गांव में स्थित एक प्राचीन बौद्ध स्तूप है।
हाल ही में सिरपुर स्तूप की खुदाई की गई है। ऐसा माना जाता है कि इसे सम्राट अशोक ने बनवाया था। रात्रि रोकान जगन्नाथपुरी। दिवस आठ जगन्नाथपुरी। पूरा दिन चौपाटी फिरेंगे या फिर खरीदारी करेंगे। पुरी बीच या गोल्डन बीच भारत के ओडिशा राज्य के पुरी शहर में एक समुद्र तट है। ये बंगाल की खाड़ी के तट पर है। यह एक पर्यटक आकर्षण और एक हिंदू पवित्र स्थान होने के लिए जाना जाता है। पुरी में पर्यटक और तीर्थयात्री खरीदारी करते हैं। ये प्रामाणिक ओडिशा स्मृति चिन्ह खरीदने के लिए है। वे वस्त्रों और आभूषणों, सजावटी वस्तुओं और मिठाइयों में हस्तनिर्मित उत्पाद हैं। रात्रि रोकान जगन्नाथपुरी। दिवस नौ पुरी हावड़ा इंटरसिटी ट्रेन कोलकाता के लिए रवाना। दिवस दस कोलकाता। सुबह नौ बजे कोलकाता sightseeing देखने जाएंगे। दक्षिणेश्वर काली मंदिर दक्षिणेश्वर, कोलकाता, पश्चिम बंगाल, भारत में एक हिंदू नवरत्न मंदिर है। हुगली नदी के पूर्वी तट पर स्थित मंदिर की पीठासीन देवता भवतारिणी हैं, जो पराशक्ति आद्या काली का एक रूप हैं। विक्टोरिया मेमोरियल मध्य कोलकाता में मैदान पर एक बड़ी संगमरमर की इमारत है, जिसे 1906 और 1921 के बीच बनाया गया था। यह 1876 से 1901 तक भारत की महारानी विक्टोरिया की स्मृति को समर्पित है। कोलकाता में एक प्रतिष्ठित मील का पत्थर हावड़ा ब्रिज हुगली नदी पर एक विशाल स्टील ब्रिज है। इसे दुनिया के सबसे लंबे कैंटिलीवर ब्रिजों में से एक माना जाता है। बेलूर मठ रामकृष्ण मिशन का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय है। इसकी स्थापना 1899 में विश्व प्रसिद्ध योगी और श्री रामकृष्ण परमहंस के शिष्य स्वामी विवेकानंद ने की थी। यह अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आकर्षण हावड़ा जिले में बेलूर के पास स्थित है। स्वामी जी का मंदिर एक दो मंजिला संरचना है। ऊपर बंगाली में ओम की संगमरमर की छवि वाला एक मंदिर है और भूतल पर स्वामी जी की संगमरमर की नक्काशी के साथ स्वामी जी का मंदिर है। मंदिर का फर्श जमीनी स्तर से नीचे है क्योंकि मंदिर के निर्माण के समय भूमि का वह हिस्सा बहुत नीचा था। रात्रि रोकान कोलकाता। दिवस 11 कोलकाता। सुबह पाँच बजे गंगा सागर के लिए निकलेंगे। कोलकाता के गंगा सागर पूरे शहर के डॉट करते हुए आपके उद्देश्य को पूरा करने के लिए एक आदर्श स्थान है। उनकी पुनर्जीवित प्राकृतिक सुंदरता और पर्याप्त मनोरंजक विकल्प आकर्षक है। कपिल मुनि मंदिर ऋषि कपिला मुनि को समर्पित है, जो पश्चिम बंगाल में कोलकाता से लगभग 100 किलोमीटर पश्चिम में सागर द्वीप पर स्थित है।
ऐसा माना जाता है कि देवता की स्थापना चौदह सौ सैंतीस में स्वामी रामानंद ने की थी। वर्तमान संरचना हाल ही की है और इसमें एक पत्थर का खंड है, जिसे ऋषि कपिल का प्रतिनिधित्व माना जाता है। चैतन्य महाप्रभु पंद्रहवीं शताब्दी के एक भारतीय संत थे, जिन्हें उनके शिष्यों और विभिन्न शास्त्रों द्वारा राधा और कृष्ण का संयुक्त अवतार माना जाता है। चैतन्य महाप्रभु के उत्साहपूर्ण गीत और नृत्य के साथ कृष्ण की पूजा करने के तरीके का बंगाल में वैष्णववाद पर गहरा प्रभाव पड़ा। स्टीम नाव। रात्रि रोकान कोलकाता। दिवस बारह कोलकाता। मिठाई बाजार, कोलकाता खरीदारी बाजार। रात नौ बजे ट्रेन से अहमदाबाद के लिए निकलेंगे। दिवस तेरह ट्रेन में कीर्तन, सत्संग के साथ ट्रेन में यात्रा का आनंद। दिवस चौदह ट्रेन में अहमदाबाद दोपहर बारह बजे आगमन। राजकोट में रात दस बजे सुखद आगमन। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।